अस्वीर सिंग जी तक 18 इस सदन के सन्मान्य सदस्यों ने अपने अपने विचार रखे कुछ लोगों ने पक्स में रखे, कुछ लोगों ने भी पक्स में रखे कुछ लोगों ने तथ्यात्मक रखे, कुछ लोगों ने राध्यतिक तरीके से रखे और मैंने सब को करीब करीब ध्यान से सुना है जो नहीं सुन पाया इनकी नौट भी यहां बैटकर मैंने अपसरों से जो मुझे प्राप्त हुई मेरे साथी M.O.S. से प्राप्त हुई उसको मैंने पड़ा है मन्य अद्यक्जी मैं इस सदन को सदन के सभी सदस्यों को फिर से एक बार कहना चाहता हूँ कि कुरुपिया जम्मु कस्मिर की स्थीती को हम समझे रादनिती करने के लिए ऐसा कोई बयान न दे जिससे जनता घुमरा हो दे मन्य अद्यक्जी यहां कहा गया कि धारा 370 हटाने के वक्त जो वादे किये गए थे उसकी दिसा में क्या किया मैं तो जरूर इसका जवाब दूँगा मुझे मौका दी दी या आपने जवाब दे ने खा मगर भई 17 मएने होए दारा 370 हटे हुए आप हमसे हिसाब माग रहे हो 70 साल आपने क्या करा इसका हिसाब लेकर आये हो क्या क्या किया 70 साल और अगर 70 साल धंग से चलाजे तो हमसे हिसाब मागने का समय ही नहा था मानने अध्यक्जी उनको भी मालूम है कि धारा 370 हटने के बाद अभी तो वहाँ पर प्रसाशन स्थीति को समाल रहा था इतने में कोविड लग गा है एक साल लगबग लगबग सब कुछ बंद रहा है और हमसे हिसाब माग रहे हैं मुझे कोई आपति नहीं मैं हिसाब देता हूँ याना पाई का हिसाब देता हूँ एक एक काम का हिसाब देता हूँ एक एक बात का हिसाब देता हूँ मुझे उसमें कोई आपति प्रंतु मैं इतना कहना चाहता हूँ मन्यद दग्जी जिनको पीडियो तक सासन करने का मौका दिया वो जरा अपने गिरेबान में जहा कर देखे कि हम हिसाब मांगने के लायक है या नहीं है मान्य जग्जी दारा 370 को हटाने का मसला कि कौर्ट में है मसूदी साब हाई कौर्ट के जज रहे हैं सुन्ने के लिए नहीं बैठें मगर मुझे रेकॉर्ड तो क्लियर करना ही पड़ेगा उन्होंने कहा कि सुप्रीम उन्हों मामला लंबित है मनिस्तिवारी जी ने भी कहा वो भी चले गए आगया अच्छा हुआ लंबित है मानने अध्यक्जी उनको कौर्ट का प्रोसीजर मालूम है और ये मामला कौर्ट में लंबी बहस हुआ और बाद में पांच जजों की बेंच को सुप्रत किया गया ह अगर इतनी अनकॉंसिट्टिशनालिटी इसमें दिखाई पड़ती है तो सर्वोच अदालत को पूरा अधिकार था कानून पर रोक लगाने का और वो रोक लगा दीती पर अंतु यहाँ पर कोई स्टे नहीं है सर्वोच अदालत ने यह नहीं कहा है कि इस कानून का अमल नहीं हो सकता उन्होंने उसको विचारा धिन रखा है जब सर्वोच अदालत पूछेगी तब हम जरूर जाएंगे जवाब देंगे और सर्वोच अदालत नहीं नहीं करे जाए वहाँ पर डेवलप्मेंट के कामों को हम रोक कर बैठ जाए और मुझे कह रहे हैं मान्य सदस्य स्वीतिवारी जी कि हम जाए और सुप्रीम कौट को अरजी दे कि इसको जल्दी सुनवाई करूं मान्य अध्यक्जी में उनको कहना चाहता हूं कि हम तो सुप्रीम कौट के सामने है ही एक पक्स लेकर कि इस देश में धारा 370 नहीं होनी चाहिए इसलिए हमने हटाया मगर आप तो सुप्रीम कौट के सामने ही नहीं हो भई ना हा ना बीच का रास्ता लेकर चल रहे हो और दोनों और बोल रहे हो यह तो आप भी कर सकते थे सुप्रीम कौट में ज सुनवाई करता है और जिसमें सत्तर असी सो वकिल एड़ोकेट्स खड़े होंगे पार्टियां इतनी होगी इसकी वर्चुल सुनवाई संभव नहीं है यह आपको भी मालूम है इसलिए सुनवाई नहीं होई इसका एक बड़े हिस्से का सुनवाई हो चुका है पांच जज का बेंज भी बन चुका है और जैसे ही सुप्रिम कौट वर्चुल सुनवाई के मोड से पुन फिर से एक बार आमने सामने की सुनवाई करेगा तब जरूर सुप्रिम कौट अपनी प्राविटी के हिसाब से इसको सुनेगा मगर तब तक कोई काम न करे क्या एक कीस प्रखार क इस सदन के अंदर दिये जाते हैं मन्य अध्यक जी सदस्य टी सुमतिव और काफी सारे सदस्यों ने कहा कि ये बिल लाने का मतलब ही है कि अब जम्मु कस्मिर को स्टेट हूड नहीं मिलेगा भई बिल को पाईलोट तो मैं कर रहा हूँ लेकर मैं आया हूँ मंसा मैंने कहीं कहीं पर भी नहीं लिखा है कि स्टेट हूड इससे नहीं मिलेगा आप कहां से द्रॉ करती हूड अब कि मन की आसंकाओं को जम्मु कस्मिर की जनता पर क्यूं थोपरे हूँ मैंने इसी सदन में कहा है और फिल से कहता हूँ कि इस मिलका जम्मु कस्मिर के स्टेट उड से कोई लेंदे नहीं है उप्यूक्त समय पर जम्मु कस्मिर को स्टेट उड दिया जाएगा और कह रहे हैं कि स्टेट उड देना है तो एगमूट में क्यों लेकर आए ज़रा एगमूट केडर को ही समझ लेते हैं क्या रूनाचल राज्य नहीं है, क्या गोवा राज्य नहीं, मिजोरम राज्य नहीं है, यह सारे राज्य ही है, जरा ध्यान से पढ़ लेते तो इतनी फजेहती नहीं होती, यह सारे राज्य है और एगमूट केडर के अंडर में है, जहां पर विशेश प्रकार की भगोलिक प प्रीस्तिटी ही होती है भहां पर अपसर भेदने पड़ते हैं और वो राजयर के विकास के लिए जाते हैं जो अपसर एगमूट केडर के है वो ही मसूरी की जगे पे ट्रेनिंग लेकर आते हैं जो जमुकस्मिर केडर के लोग पहले लिया करते थे यह ओल इंडिया केडर है मानेवर और OEC साहब इसका हिंदू मुस्लिम में विभाजन करते हैं भई आपके मन में सब चीज हिंदू मु मुस्लिम में डिवाइट करते हैं क्या करते हैं एक हिंदू अपसर मुस्लिम जनता की सेवा नहीं कर सकता एक मुस्लिम अपसर हिंदू जनता की सेवा नहीं कर सकता कि इस प्रकार के देश में हम आगे बटने जा रहे हैं अपसरों की संक्या हिंदू मुस्लिम में बाटेंग नहीं होगी ज्यादे चिंता होगी ज्यादा उचाट संसय बढ़ेंगे मेरा सभी से निवेदन है